कि अगर वो कहेंगे कि उन्हें जाना है हाजिर हम लोग अगर कहते हैं कि पटना में रहना तो हाजिर हमें देखने आप मैं हूं आपके साथ मिराज मली कभियों मौजूद हैं पारास हॉस्पिटल में आपको बता दें कि लालुपशा व्यादफ यहां दो दिन से अडमिट है है वो गिर गये थे उनके देहने कंदे में चोट लगी थी और कमर में भी काफी जादा चोट आई थी अब जो है उनका परिवार जो है उन्हें दिल्ली ले जाने की तैयारी कर रहा है आपको बता दी कि थोड़ी दिर पहले शेहनवाज हुसाइन मिल कर गया है साथ मुमित पहले का ना दाड़ा हम आपको दिखा रहे हैं उनके डॉक्टर अभी जो तो चोटीनिव्हार शेहर्वेस की कंसल्टेंट से यह हो गोटेन करनेंगे अगर वो कहेंगे करनें जाना है हाजिर हम लोग अगर कहते हैं कि पटना में रहना तो हाजिर हमें अभी तो बहुत अच्छी कंडिशन है लास्ट फॉटी एट आज में तो ऐसे में कंड़े की चोट में क्या वो रिकवर हो जाएंगा रिकवर तो होगा फ्राक्टिर है बिसिकली कोई जाते तो क्या यह सही है मतलब दिल्ली जाने कोई दिकत कोई परिशानी तो नहीं होगी द काूर कि अच्ची कप अच्यार कोई तो में कके अच्ट। अपने साफ तर पे कहा उनके डॉक्टर दोबारा बाहर आये थे उनका कहना था कि लालू पशात की तब्यद जो है वो काफी पहले से काफी जादा सुधार है अब सांस लेने में उतने उनको दिखकत भी नहीं हो रही है और अपने परिवार से बात भी कर पा रहे हैं में उनका साफ करे तैजव यहां दॅ कर भी कहना है कि उनके परिवार वाले उनने दिलही ले जाने के लिए कह रहे हैं उनने डिलही ले जाना चाहर हो और जो आप दीख सकते हैं अपर नेतर पति परक्श तीडम यहां पर मौझूद हैं देख लें गाड़ी से मिलने के लिए और गाण कर और अगे हैं यहां का भृति करने हैं जासी लेहां ले जाने की तियारी कर ठीम मूझूद है और ले जाने की ट्यारी करी आपको एविच हूऊँ अब लगारी ने पासिए ठार फस्ट्रेश में के लिए अब क्या कुछ कहना है ते जुसका अब कुछ तुनाएंगे इसे था कि फ़रों के साथ हमाँ से जुड़े रहें तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत भन्यवाद